Hey guys, welcome to Defence Spectrum. Friends, today we are starting our new lecture that is biology. Biology. देखिए जो बायोलॉजी है इसमें सी डी एस हो, सी ए पी एफ हो, एन डी ए हो, इसमें maximum seven to eight questions exam में आते हैं। सेवन टू एट क्वेश्चंस। और मैं आपको जिस तरीके से पढ़ाऊँगा आपको बस इसी तरीके से फोकस करना है, ज़्यादा भागा दौड़ी नहीं करनी है। बहुत ही डिटेल्ड में मैं आपको पढ़ाऊँगा इन चीज़ों को। तो जो बायोलॉजी है ये, इसका क्या मतलब होता है? Biology is made up of two words. ये दो वर्ड्स से मिलके बना है, बायो और लॉगस। और लॉगस। तो बायो का क्या मतलब है? बायो का मतलब होता है लिविंग। क्या मतलब होता है? लिविंग या ऑल लिविंग, जो जीव हैं, जो जीवित हैं, ऑल लिविंग। और लॉगस का मतलब होता है स्टडी, स्टडी। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि सारे लिविंग्स की स्टडी को बायोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टडी ऑफ लिविंग को क्या बोलते हैं? बायोलॉजी। स्टडी ऑफ लिविंग को बोलते हैं बायोलॉजी। यहाँ तक आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई कि स्टडी ऑफ लिविंग को क्या बोलते हैं? बायोलॉजी। अब कोई भी चीज़ जिंदा है उसके आप कैसे बताओगे कि वो जिंदा है? वो क्या क्या चीज़ ऐसी करती होगी कि हम ये बता पाए कि वो जिंदा है? इसके बताने के लिए आपको याद रखना पड़ेगा, जैसे कि वो रेस्पिरेशन करता हो, सांस लेता हो, रेस्पिरेशन, और वो न्यूट्रिशन लेता हो, न्यूट्रिशन खाना, ये मान के चलो अभी मोटा मोटा समझना भी आपको, न्यूट्रिशन, वो मूवमेंट करता हो एक जगह से दूसरी जगह या अपनी जगह पे ऊपर नीचे मूवमेंट करता हो, मूवमेंट करता हो, वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करता हो, उसकी ग्रोथ होती हो, वो डेवलप होता हो, और वो रिप्रोडक्शन करता हो, रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन। अगर वो ये सारी चीज़ करता है तो हमें समझ में आ जाता है कि भाई वो लिविंग है, वो जंतु है, वो जीव है। तो जो चीज़ जीव है उसकी study, study of living is called the biology, and the process by which we can know that the person और the thing is living is that it is doing the respiration, nutrition, movement, growth and development and reproduction. ठीक है, अब इसी चीज़ को पढ़ने के लिए स्टडी ऑफ लिविंग को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, क्योंकि लिविंग भी दो हो सकते हैं। कौन कौन से हो सकते हैं? एक तो हो सकते हैं, पहले जो लिविंग का जो क्लासिफिकेशन है लिविंग का क्लासिफिकेशन जो है, classification of living is done by, किसने किया था? Classification of living is done by Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus, Carolus Linnaeus, Carolus Linnaeus ने इसका क्लासिफिकेशन किया था। किसका? लिविंग का। किस किस पार्ट में किया था? उसने कहा था कि दो टाइप के लिविंग हो सकते हैं, एक हो सकते हैं प्लांट्स, एक हो सकते हैं प्लांट्स और एक हो सकते हैं एनिमल्स, और एक हो सकते हैं एनिमल्स, प्लांट्स और एनिमल्स। तो जो प्लांट्स की स्टडी है उसको बोला जाता है क्या? अभी वो चीज़ अभी आगे देखो, बोलने के लिए बॉटनी, जूलॉजी, बहुत सारी चीज़ आपको, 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 मैं आपको समझाऊंगा, बट मैं चाहता हूँ आपको पहले जनरली इतना समझ में आना चाहिए क्या कि बायोलॉजी, बायोलॉजी से सात आठ क्वेश्चन आते हैं। बायो और लॉगस का इसका, अ, जो ब्रेकअप होता है बायोस और लॉगस में होता है, मतलब लिविंग की स्टडी, स्टडी ऑफ लिविंग को ये बोलते हैं। और जो पहली बार जो लिविंग का क्लासिफिकेशन है वो कार्लस लीनियस ने किया था और प्लांट्स और एनिमल्स में किया था, ठीक है। इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था सिस्टेमा नेचुरिया। इन्होंने एक बुक लिखी थी सिस्टेमा नेचरिया, ऐसे नेचर टाइप कुछ ऐसे वर्ड है, ठीक है। तो ये इन्होंने बुक लिखी थी, इस बुक में इन्होंने इसका क्लासिफिकेशन किया था, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है ना, ठीक है। <clears throat> अब आपको नेक्स्ट ये पता होना चाहिए कि जो प्लांट्स है, प्लांट्स की स्टडी को क्या बोलते हैं? स्टडी ऑफ प्लांट्स, जो प्लांट्स की स्टडी है उसको क्या बोलते हैं, और एनिमल्स की स्टडी को क्या बोलते हैं? प्लांट्स की स्टडी को बोलते हैं बॉटनी। क्या बोलते हैं? बॉटनी, बॉटनी। और एनिमल्स की स्टडी को क्या बोलते हैं? <clears throat> जूलॉजी। क्या बोलते हैं? जूलॉजी, ठीक है। अब आपको एक चीज़ और पता होना चाहिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इनके फादर कौन है, फादर ऑफ बॉटनी कौन है, फादर ऑफ जूलॉजी कौन है, फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है, ठीक है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो आपको बहुत ऊपर ऊपर से बायोलॉजी समझ में आ जाएगी, फिर हम इसमें डीप अंदर जाएंगे, ठीक है। तो फादर ऑफ बॉटनी कौन है? कौन है फादर ऑफ बॉटनी? थियोफ्रेस्टस। कौन है फादर, कौन है बॉटनी के फादर, कौन है? Father of botany is Theo, Theophrastus, Theophrastus, ठीक है। और जूलॉजी के कौन फादर हैं? एरिस्टोटल, एरिस्टोटल।
एरिस्टोटल। और बायोलॉजी के फादर कौन है? एरिस्टोटल, एरिस्टोटल, ठीक है। देखो बायोलॉजी के फादर कौन हो गए? एरिस्टोटल। जूलॉजी के एरिस्टोटल और बॉटनी के थियोफ्रेस्टस। अब इन्होंने, एरिस्टोटल ने जो बुक लिखी जिसमें बायोलॉजी और, अ, जूलॉजी के बारे में बताया, इन्होंने बुक लिखी थी जिसका नाम था <clears throat> हिस्टोरिका एनिमलम। इन्होंने कौन सी बुक लिखी थी? हिस्टोरिका, हिस्टोरिका एनिमलम, एनिमलम। देखो एनिमल लग रहा है ना, एनिमल, ऐसे हिस्टोरिका एनिमलम। और थियोफ्रेस्टस ने कौन सी बुक लिखी? Historica, Historica, Historica Plantum, Historica Plantum, ठीक है। अगर आपसे कोई ये पूछ ले कि बायोलॉजी का पहली बार जो ये वर्ड है पहली बार किसने यूज किया था, तो पहली बार ये वर्ड यूज किया था लेमार्क एंड लेमार्क। लेमार्क याद रखो, वैसे लेमार्क एंड ट्रीव्रेनस नाम है, ट्रीव्रेनस, बट बहुत सारी बुक्स में आपको लेमार्क के नाम से मिलेगा। तो ये कौन है? इन्होंने फर्स्ट टाइम बायोलॉजी वर्ड का यूज़ किया था। जो टर्म बायोलॉजी है वो इन्होंने, इन्होंने ही दिया था टर्म बायोलॉजी, ठीक है। कोई डाउट नहीं है ना? तो अभी तक हमने क्या समझा कि biology, bio plus logos, all living plus study, और स्टडी ऑफ लिविंग में ये सारी चीज़ें आती हैं और क्लासिफिकेशन इस तरीके से होता है जो कार्लस लीनियस ने किया था। फिर स्टडी ऑफ प्लांट्स को हम बोलते हैं बॉटनी, और स्टडी ऑफ एनिमल्स को बोलते हैं जूलॉजी, और फिर कौन सी बुक में किस किस के बारे में बताया गया है, ठीक है। कोई डाउट नहीं है ना? ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि हम किस तरीके से पढ़ाई करेंगे। अब हम क्या करेंगे, हम जूलॉजी पढ़ेंगे और बॉटनी पढ़ेंगे। अगर हमने ये दोनों चीज़ कंप्लीट कर ली तो मतलब हमारी बायोलॉजी कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो हम पहले देखते हैं कौन कौन से टॉपिक्स हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए, हम्म, देखो सबसे पहले हम देखते हैं जूलॉजी। सबसे पहले हम देखते हैं जूलॉजी, जूलॉजी, ठीक है। जूलॉजी में सबसे पहले हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन के बारे में। क्या पढ़ेंगे हम सबसे पहले? सबसे पहले जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा न्यूट्रिशन। कौन सा? न्यूट्रिशन। फिर न्यूट्रिशन में हम अंदर सब कुछ पढ़ेंगे, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, विटामिन्स, मिनरल, ये सब न्यूट्रिशन में आता है, ठीक है। सेकंड हम पढ़ेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में, डाइजेस्टिव, डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में, किस तरीके से खाना हम, हमारा खाना पचता कैसे है, कौन-कौन से पेप्सिन, टैप, मतलब जो भी चीज़ यूज़ होती है, क्या क्या चीज़ें यूज़ होती है खाना पचाने के लिए, जो अंदर पेट के अंदर कौन-कौन से एसिड निकलते हैं और कैसे किस तरीके से एक्सक्री-, पूरा स्टार्टिंग से माउथ से लेके एकदम एक्सक्रेटा तक हम लोग पूरा किस तरीके से बाहर जाता है खाना, सब कुछ पढ़ेंगे। थर्ड हम पढ़ेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में, रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में। हम सांस कैसे लेते हैं, कैसे हम, हमको हमारे, हम जो ऑक्सीजन ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, किस तरह के क्या प्रोसेस हो रहा है, एल्वियोली क्या, वो अंदर सब कुछ, हर चीज़ पढ़ेंगे, ठीक है। फोर्थ हम पढ़ेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में, सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में, ठीक है। फिफ्थ हम देखेंगे एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में, ग्लैंड्स के बारे में, एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में, एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में। सिक्स्थ हम पढ़ेंगे स्केलेटन सिस्टम, बोन्स के बारे में। हमारी बोन्स किससे बनी है? ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट। तो बोन के बारे में सब कुछ पढ़ेंगे, कितनी हड्डियां हैं, जब बच्चा पैदा होता है तब कितनी हड्डी होती हैं, फिर कितनी होती हैं, तो सब कुछ हम स्केलेटल सिस्टम यहाँ देखेंगे। सेवन्थ हम देखेंगे सेंसरी ऑर्गन्स के बारे में, सेंसरी ऑर्गन्स के बारे में हम देखेंगे, ठीक है। एट्थ हम नर्वस सिस्टम के बारे में देखेंगे, नर्वस सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। और फिर हम नेक्स्ट हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन के बारे में, रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन के बारे में। और फिर हम टेंथ देखेंगे ह्यूमन डिजीज़ के बारे में, ह्यूमन डिजीज़ के बारे में, ठीक है। कोई डाउट नहीं है ना? पक्का? ठीक है। न्यूट्रिशन, डाइजेस्टिव सिस्टम, एक चीज़ रह गया यहाँ पे, आप इसे यहीं लिख लो, टेंथ, ये इलेवेंथ हो जाएगा। एक्सक्रीटर, एक्सक्रीटरी सिस्टम, एक्सक्रीटरी सिस्टम ये हम पढ़ेंगे डाइजेस्टिव के बाद, या देख लेंगे सीक्वेंस। देखो ये टॉपिक्स आपको इतना पता होना चाहिए कि ये टॉपिक्स है, टोटल ग्यारह टॉपिक्स हमको जूलॉजी में पढ़ने हैं, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे बॉटनी। जो बॉटनी है, बॉटनी इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे सेल के बारे में कि सेल क्या होती है, सेल। सेकंड हम पढ़ेंगे टिश्यूज़ के बारे में, टिश्यू क्या होते हैं। थर्ड फिर हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग के बारे में, क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग के बारे में। फोर्थ हम पढ़ेंगे प्लांट्स के बारे में। फिर फिफ्थ हम पढ़ेंगे plants and and its structure के बारे में, plants and its structure, structure. Sixth हम पढ़ेंगे प्लांट्स डिजीज़ के बारे में, प्लांट्स डिजीज़ के बारे में, ठीक है। ये हमारे कुछ टॉपिक हैं, देखो सीक्वेंस अलग-अलग हो सकती है, बट हमारे ये टॉपिक्स रहेंगे जो हमें कंप्लीट करने हैं, ठीक है। कोई डाउट नहीं है ना? तो इस तरीके से हमने टॉपिक बायोलॉजी के कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट हम करते हैं न्यूट्रिशन से।